साथियों, पहले की सरकारों में Sports के बजट को लेकर भी संकोच का भाव रहता था। लोग सोचते थे कि खेल तो खेल ही है, खेल ही है और क्या है, इस पर खर्च क्यों करना। हमारी सरकार ने इस सोच को भी बदला। हमने Sports का बजट बढ़ाया। इस वर्ष का सेंट्रल Sports बजट 9 वर्ष पहले की तुलना में 3 गुना अधिक है। सरकार ने khelo india से लेकर टॉप स्कीम तक देश में खिलाड़ियों को आगे बढ़ाने के लिए एक नया इकोसिस्टम बनाया है। इन योजनाओं के तहत देश भर से स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी स्तर से आप जैसे प्रतिभाशाली खिलाड़ियों की पहचान की जा रही है। उनकी ट्रेनिंग, उनकी डाइट, उनके दूसरे खर्चों पर सरकार बहुत पैसा खर्च कर रही है। TOPS यानी TOPS यानी टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम, इसके तहत देश के शीर्ष खिलाड़ियों को दुनिया की श्रेष्ठ ट्रेनिंग दी जाती है। आप कल्पना कीजिए, khelo india योजना के तहत अभी देश भर के 3000 युवा, ये हमारे खिलाड़ियों की ट्रेनिंग चल रही है। इतना बड़ा टैलेंट पूल खिलाड़ियों का तैयार हो रहा है और इसमें से हर खिलाड़ी को प्रति वर्ष 6 लाख रुपए से अधिक की स्कॉलरशिप दी जा रही है। khelo india अभियान से निकलने वाले करीब सवा सौ युवा खिलाड़ियों ने एशियाई खेलों में हिस्सा लिया था। पुराना सिस्टम होता तो शायद ही इस प्रतिभा को कभी पहचान मिल पाती।
इन प्रतिभाशाली खिलाड़ियों ने 36 मेडल जीते। khelo india से खिलाड़ियों की पहचान करो, उन्हें तैयार करो और फिर टॉप से उन्हें ओलंपिक पोडियम फिनिश की ट्रेनिंग और टेम्परामेंट दो। ये हमारा रोड मैप है।